नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से हमारे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज के क्वेश्चंस। तो पहला क्वेश्चन है, राजस्थान संघ का निर्माण 25 मार्च 1948 को हुआ, इसमें राज प्रमुख किसे बनाया गया? ऑप्शन है धौलपुर के महाराजा, करौली के महाराजा, महाराव कोटा या सिरोही महाराजा। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, महाराव कोटा को इसका राज प्रमुख बनाया गया था। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है, वचनिका राठौड़ रतन सिंह महेशदास सोतरी रचना के रचयिता कौन है? ऑप्शन है बांकीदास, श्यामलदास ददीवाड़िया, जग्गा खड़िया या केसरी सिंह बारहठ। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, जग्गा खड़िया। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान का राज्य पुष्प कौन सा है? ऑप्शन है रोहिड़ा, कमल, पलास या गुलाब। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, रोहिड़ा वो राजस्थान का राज्य पुष्प है और पलास को जंगल की ज्वाला के नाम से जाना जाता है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है, गिंगोली का युद्ध का संबंध किससे है? ऑप्शन है रानी पद्मिनी, कर्मावती, सहल कंवर या कृष्णा कुमारी। तो इसका सही आंसर होगा option number D, Krishna Kumari का संबंध गिंगोली युद्ध से है, जिसमें आमेर के जगत सिंह और मारवाड़ के मान सिंह के मध्य कृष्णा कुमारी को लेकर गिंगोली का युद्ध हुआ था। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान के राजस्व न्यायालय का मुख्यालय किस नगर में स्थित है? ऑप्शन है अजमेर, जोधपुर, जयपुर या बीकानेर। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, राजस्थान राजस्व न्यायालय का मुख्यालय अजमेर जिले में स्थित है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है, दोहरी तामीर से तात्पर्य है। ऑप्शन ए है रियासत काल में ली जाने वाली करलाग, ऑप्शन बी है रियासत काल में दरबार में अभिवादन का एक प्रकार, ऑप्शन सी है उपयुक्त दोनों या ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, रियासत काल में दरबार में अभिवादन का एक प्रकार। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है, कितने भारतीय राज्यों के साथ राजस्थान की सीमाएं मिलती है? ऑप्शन है तीन, चार, पाँच या छह। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, राजस्थान की अन्य राज्यों से सीमा पांच राज्यों से मिलती है, जिसमें पंजाब, पंजाब, हरियाणा, यूपी, एमपी और गुजरात, ये पांच राज्य हैं। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है, कौन सा शासक प्रतिहार कर्पूर मंजरी के रचयिता राजशेखर का शिष्य तथा संरक्षक था? ऑप्शन है वत्सराज, नागभट प्रथम, महेंद्रपाल प्रथम या मिहिर भोज। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, महेंद्रपाल प्रथम। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान के किस जिले में सौर ऊर्जा चलित मिल्क चिलिंग प्लांट स्थित है? ऑप्शन है जयपुर, अजमेर, करौली या भरतपुर। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, भरतपुर जिले में सौर ऊर्जा चलित मिल्क चिलिंग प्लांट स्थित है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान एकीकरण के समय तीन ठिकानों में से एक कुशलगढ़ ठिकाने का संबंध वर्तमान के किस जिले से था? ऑप्शन है प्रतापगढ़, डूंगरपुर, बांसवाड़ा या झालावाड़। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, वर्तमान में कुशलगढ़ बांसवाड़ा जिले में स्थित है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा युग्म संगत है? ऑप्शन ए पारिखा यानी कि किले के चारों ओर बनी खाई। ऑप्शन बी है परितो रहट का एक उपकरण। ऑप्शन सी है परिवटु यानी प्रत्येक पक्ष की प्रथम तिथि। ऑप्शन डी उपयुक्त सभी। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, सो यहाँ पर सभी सही है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा युग्म संगत है? ऑप्शन है तावीत कमर से, मोर फवर मस्तिष्क से, रखन दांत से या कंडोरा पैर से। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, रखन आभूषण वो दांत में पहना जाता है, इसलिए सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है, सहकारी कीटनाशक दवा निर्माण संयंत्र और पशु आहार संयंत्र स्थित है। ऑप्शन है आबू रोड सिरोही, किशनगढ़ अजमेर, झोटवाड़ा जयपुर या मांडलगढ़ भीलवाड़ा। तो इसका सही आंसर होगा option number C, Jhotwara Jaipur में स्थित है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है, सर्वाधिक स्नानाघाट वाली झील बावन घाट जिस पर मैडम मेरी द्वारा महिला घाट का निर्माण करवाया गया था उस घाट को कहते हैं। ऑप्शन है जनाना घाट, महात्मा गांधी घाट, विक्टोरिया घाट या पुष्कर घाट। तो इसका सही आंसर होगा option number B, Mahatma Gandhi Ghat. बात करते हैं अगले क्वेश्चन की।
अगला क्वेश्चन है, राजस्थानी भाषा का स्वर्ण युग किस काल को कहा जाता है? ऑप्शन ए 1450 ईस्वी से 1650 ईस्वी तक, ऑप्शन बी है 1650 से 1850 तक, ऑप्शन सी है 1750 से 1885 तक, या ऑप्शन डी है 1850 से वर्तमान काल तक। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, 1650 से 1850 ईस्वी तक राजस्थानी भाषा का स्वर्ण युग काल कहलाता है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है, ऊतकों की रचना के अध्ययन से संबंध विज्ञान कहलाता है। ऑप्शन है साइटोलॉजी, मायोलॉजी, हिस्टोलॉजी या एनाटॉमी। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, ऊतकों की रचना का अध्ययन हिस्टोलॉजी कहलाता है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। तो दोस्तों यहाँ पर अगला क्वेश्चन है कि एलपीजी गैस सिलेंडर में क्या भरकर गैस को गंधयुक्त बनाया जाता है ताकि रिसाव की स्थिति में शीघ्र पता चल सके? ऑप्शन है ग्लाइकोल, ग्लिसरॉल, मरकेप्टन या एल्कोहल। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, मरकेप्टन इसमें मिलाया जाता है ताकि गैस रिसाव होने पर इसकी दुर्गंध या फिर गंध से इसका पता चल सके। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। मेंढक का लार्वा क्या कहलाता है? ऑप्शन है प्यूपा, मेगोट, कैटरपिलर या टेडपोल। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, मेंढक का लार्वा टेडपोल कहलाता है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। निंद्रा रोग ट्रिपोनोसोमा के कारण होता है जिसका वाहक क्या होता है? ऑप्शन है सीसी मक्खी, एनाफ्लीज मच्छर, घरेलू मक्खी या खटमल। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, निद्रा रोग का कारण यहाँ पर वाहक वो सीसी मक्खी होता है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है, मानव शरीर का कौन सा अंग पुनरुद्भवन को प्रदर्शित करता है? ऑप्शन है प्लीहा, वक्र, मस्तिष्क या यकृत। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, सर्वाधिक पुनरुद्भवन की क्षमता यकृत में होती है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है, संगलक बनाने हेतु तारों के निर्माण में प्रयुक्त धातु में ऑप्शन ए अति न्यून प्रतिरोधकता और उच्च गलनांक होना ही चाहिए। ऑप्शन बी है उच्च प्रतिरोधकता और न्यून गलनांक होना ही चाहिए। ऑप्शन सी है न्यून प्रतिरोधकता और न्यून गलनांक होना चाहिए। ऑप्शन डी है उच्च प्रतिरोधकता और उच्च गलनांक होना चाहिए। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, न्यून प्रतिरोधकता और न्यून गलनांक होना चाहिए। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की।
अगला क्वेश्चन है, चौदह वर्ष की आयु के बच्चों के विकास के लिए निम्नलिखित में से कौन सा सबसे अधिक महत्वपूर्ण है? ऑप्शन है प्रोटीन, विटामिन, वसा या दूध। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, प्रोटीन। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है, एस्कॉर्बिक अम्ल है एक प्रकार का विटामिन, एंजाइम, प्रोटीन या वसा। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, एस्कॉर्बिक अम्ल विटामिन सी होता है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है, एक रासायनिक पदार्थ जो रक्त का थक्का बनाता है। ऑप्शन है फिलोक्विनोस, थायमीन, साइनोकोबालामिन या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, फिलोक्विनोस। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है, धान का खेरा रोग या लघुपतन रोग किस तत्व की कमी से होता है? ऑप्शन है जस्ता, कॉपर, मैग्नीशियम या कैल्शियम। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, जस्ते की कमी से धान में खेरा रोग हो जाता है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है, रुधिर वर्णिका का क्या कार्य है? ऑप्शन है ऑक्सीजन को इधर उधर पहुंचाना, बैक्टीरिया को समाप्त करना, अरक्तकता का निवारण करना या ऊर्जा का उपयोग करना। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, रुधिर वर्णिका का मुख्य कार्य ऑक्सीजन को इधर उधर पहुंचाना है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है, मानव लाल रक्त कणिकाओं का औसत जीवन काल होता है। ऑप्शन है तीस दिन, साठ दिन, अस्सी दिन या एक सौ बीस दिन। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, लाल रक्त कणिकाओं यानी कि आरबीसी का जीवन काल एक सौ बीस दिन होता है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। पाचन क्रिया में प्रोटीन निम्नलिखित में से किस पदार्थ में बदल जाती है? ऑप्शन है वसा, ग्लूकोज, एमिनो अम्ल या शर्करा। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, प्रोटीन है वो एमिनो अम्ल में बदल जाती है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है, रक्त में पाई जाने वाली धातु है। ऑप्शन है कैल्शियम, जिंक, सोडियम या लोहा। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, लोहा। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है, प्रोटीन निर्माण का सक्रिय स्थल है। ऑप्शन है लाइसोसोम, राइबोसोम, माइटोकॉन्ड्रिया या गोल्जिकाय। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, राइबोसोम। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है, पावर यानी कि शक्ति का एसआई मात्रक वाट किसके समतुल्य है?
ऑप्शन है KG metre second square, KG metre second square या केजी मीटर सेकंड क्यूब या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर होगा option number C, KG metre second cube. बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है, नाभिकीय रिएक्टर में न्यूट्रॉन नियंत्रक के रूप में निम्नलिखित में से क्या प्रयोग किया जाता है? ऑप्शन है भारी जल, ग्रेफाइट, कैडमियम या बोरोन या एल्यूमिनियम। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, नियंत्रक के रूप में कैडमियम या बोरोन के छड़ों का उपयोग किया जाता है। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके बताएं वीडियो कैसा लगा। और दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि आपको आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।